हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं प्रिंस और आप देख रहे हैं SCORE MORE. Samanya Vigyan Speedy की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आज अपना सातवां वीडियो कर रहे हैं, जिसमें सेट नंबर सैंतीस से लेकर बयालीस तक के सभी प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं। यकीन मानिए, यदि आप लोग इस मॉडल सेट वाले वीडियोस को कवर कर लेते हैं तो आगे आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं, चाहे वो रेलवे के हों, एसएससी के हों, सारे एग्जाम्स में विज्ञान के प्रश्न इसी मॉडल सेट से ही पूछे जाते हैं। तो आप लोग जी जान लगाकर इन सारे वीडियोस को देखें और इसको याद करें। ये याद करने का मैं जगह जगह पर टेक्निक्स भी आपको बताऊंगा, एकदम डाउन टू अर्थ आपको बताने वाला हूँ, पूरे एक्सप्लेन्ड वे में। ऐसा मत सोचिएगा कि जो मॉडल सेट में लिखा हुआ है बस एज it is मैं उसको पढ़ रहा हूँ। मैं उसमें जितना हो सकता है उतना आपको एक्सप्लेन करके भी समझाऊंगा कि क्या-क्या इसके बारे में और कुछ जानकारी आपको होना चाहिए। आगे आने वाले जितने एग्जाम्स हैं उन सबके लिए वीडियो काफ़ी ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने पीछे के सारे वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो अभी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके वहाँ से देख सकते हैं, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ ग्रुप डी करके एक ग्रुप डी और एनटीपीसी करके एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जा करके आप देख सकते हैं। चलिए हम देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन मॉडल नंबर सैंतीस से। द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या है? इसी चीज़ को कहते हैं पृष्ठ तनाव। देखिए, कोई भी चीज़ क्या चाहता है कि हम सिकुड़ करके छोटा से छोटा जगह में आ जाएं। तो यदि आप कहीं पानी का बूंद कोई गिराते हैं, मान लीजिए पानी का बूंद इतना बड़ा आप गिराते हैं, वो क्या होता है कि धीरे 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 छोटा होके, मतलब वो चाहता है कि हम इसको छोटा जगह में रखें। एक्चुअली होता क्या है कि वो तो कहीं पे किसी सरफेस पड़ेगा तो फैल जाएगा, लेकिन पानी खुद में क्या चाहता है कि हम किसी छोटे जगह को ही घेरे, बड़े जगह में ना फैले। तो किस वजह से छोटे जगह को घेरना चाहता है, उसी को कहते हैं पृष्ठ तनाव। ठीक है, तो कोई भी आप गर्म खाना खाते हैं या गर्म सूप या चाय पीते हैं, उसका क्या होता है, पृष्ठ तनाव कम होता है, इस वजह से वो ज़्यादा फैल पाता है। यही कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि ठंडे खाने के मुकाबले गर्म खाना हमको क्यों ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि उसका पृष्ठ तनाव कम होता है, वो हमारे जीभ पे चारों तरफ फैल जाता है, इस कारण हमें उसका बढ़िया सा स्वाद मिलता है। और इसी का एक उदाहरण आपको मिलता है कि सेविंग ब्रश आपस में चिपक क्यों जाता है, पानी में से निकालते हैं तो, तो वो भी चिपकता है किस कारण से, पृष्ठ तनाव की वजह से। तो पृष्ठ तनाव के बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे डेली लाइफ में। इसी कारण कपड़ा आपका अधिक साफ हो पाता है डिटर्जेंट डालने से, क्योंकि पानी में जैसे आप सर्फ घोलते हैं तो क्या करता है, उसके पृष्ठ तनाव को कम कर देता है, जिस कारण पानी का हर एक बूंद जो है आपके कपड़े के एक एक कण में जाकर समा जाता है, वहाँ से गंदगी को खींच करके लाता है। वो सब पृष्ठ तनाव पे ही डिपेंड होता है। तो इतना कुछ आपने सीखा पृष्ठ तनाव के बारे में। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब क्या होता है, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। देखिए, चाहे वो आपका बलून हो जिसको हम लोग मुंह से गुब्बारा को फुलाते हैं उसका हो, या फिर साबुन का बुलबुला हो, सबके अंदर क्या होता है, वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब है, तब जाके वो सर्वाइव कर पा रहा है। यदि पहले से ही कम दाब होता है तो वायुमंडलीय दाब उसको डाल कर पचका देता, मतलब उसको फोड़ देता। लेकिन इसमें कहीं ना कहीं वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब है, इस कारण से ये यहाँ पे सर्वाइव कर पाता है।
इसी वजह से हवा का जो बलून है ये जैसे जैसे ऊपर जाता है तो ये खुद के दबाव से फट जाता है। क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि जैसे जैसे हम पृथ्वी के तल से ऊपर जाते हैं वायुमंडलीय दाब कम होता जाता है, तब ये बलून ऊपर जाकर फट जाता है। क्यों फट जाता है? क्योंकि इसके अंदर इतना दबाव होता है और ऊपर से भी दबाव है, तो दोनों दबाव समतुल्य बना हुआ है, इस कारण ये बलून यहाँ पर फूला हुआ है। जैसे ही ये हवा में जाता है और ज़्यादा ऊपर चला जाता है, वहाँ पर ऊपर का दबाव कम हो जाता है और अपने दबाव की वजह से, अंदर के दबाव की वजह से ये फट जाता है। तो ये सारी चीज़ें आप सीख लिए हवा का दबाव से। आगे बढ़ते हैं। जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपर सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या होगा? देखिए वायु के जो बुलबुला होगा यदि झील के तली में है तो ऊपर से पानी का बहुत सारा उस पर प्रेशर है, इस कारण वो छोटा है। जैसे जैसे ऊपर आएगा ऊपर से पानी का प्रेशर उससे कम होते जाएगा और उसका आकार क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। बादलों में वायुमंडल में तैरने का कारण क्या है? उसका घनत्व। देखिए वायु जो बादल तैरते रहते हैं वायुमंडल में, उनका कारण है कि उनका घनत्व जो होता है वो कम होता है, इस कारण से वो तैर पाते हैं। समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र के ऊपर की तरफ रहता है? देखिए एक बटा नौ भाग जो होता है, मान लीजिए कि नाइन इंच लंबा कोई बर्फ का टुकड़ा है, यदि आप उसको पानी में डालते हैं तो एक इंच जो होगा वो ऊपर दिखेगा, सॉरी दस इंच हो गया यदि, तो एक इंच ऊपर दिखेगा, नौ इंच अंदर हो जाएगा। यही फॉर्मूला यहाँ पे चलता है, इसी को one by one is to nine ratio कहते हैं, ठीक है। तो यदि आप शराब जो ग्लास में पेश किया जाता है उसमें बर्फ़ का जो टुकड़ा डाला जाता है उसमें देखिए कि बर्फ़ तैरते रहता है, लेकिन उसका नौ भाग नीचे रहता है, एक भाग ऊपर तैरते हुए दिखता है। समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान है क्योंकि समुद्र जल का घनत्व जो होता है अधिक होता है नदी के मुकाबले, इसलिए उसमें तैरना आसान होता है, इसलिए इंसान उसमें डूबता कम है नदी की अपेक्षा। जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो फिर से वही वाला काम हो जाएगा। जैसे ही सागर कोई जहाज जो है वो नदी से सागर में घुसेगा तब जहाज जो होता है वो कुछ ऊपर उठ जाता है, क्योंकि वहाँ पे समुद्र जल का घनत्व तो क्या होता है, अधिक होता है, इस कारण जहाज ऊपर उठ जाता है। कांच में प्रकाश का वेग, कांच में प्रकाश का वेग होता है two point two into ten to the power eight metre per second. जैसे ही हम जाते हैं इसको लेके द्रव में तो वहाँ पर two point two five into ten to the power eight metre per second, और उसको गैस में लेके जाते हैं तो तीन गुना दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। तीनों आप याद रखेंगे, तीनों से क्वेश्चन आता है। त्रिआयाम में लेजर किरण बीम की सहायता से चित्र बनाने की विधि का क्या कहते हैं? देखिए थ्री डी पिक्चर्स जो होते हैं उसमें लेजर बीम की सहायता से जो चित्र बनता है उसको होलोग्राफी कहते हैं। जैसे स्पीडी बुक के ऊपर में ठीक लगा हुआ एक स्टिकर, तो कहता है कि होलोग्राम स्टिकर देखकर ही सामान खरीदें, और क्या होता है वही होलोग्राफी थ्री आयाम मतलब थ्री डायमेंशनल इसी से बनता है।
किसी तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप का। किसी भी तारा का जो रंग दिखता है वो क्या दिखता है, एक्चुअली उसका ताप दिखता है। जितना अधिक ताप होगा उतना अलग अलग कलर्स का दिखेगा। सबसे ज़्यादा ताप होगा तो ब्लू कलर का दिखेगा, गैस का फ्लेम की तरह। किसी बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापमान सेंटीग्रेड तापमान का दुगना होता है। तो 160 डिग्री फ़ारेनहाइट पर जो तापमान होता है वो सेंटीग्रेड ताप का दुगना होता है और माइनस चालीस डिग्री जो फ़ारेनहाइट होता है वो उसके समान होता है, ठीक है। यहाँ पर दुगना हो जाएगा, माइनस चालीस डिग्री पे समान हो जाएगा। अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है किस वजह से? तो अस्त होते समय सूर्य जो है वो लाल दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण, क्योंकि प्रकीर्णन में जिन तरंगों, जिन रंगों का तरंग दैर्ध्य कम रहा वो प्रकीर्णित हो गई, और जिसका तरंग दैर्ध्य अधिक रहा, मतलब लाल का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है, तो तरंग दैर्घ्य अधिक होने के कारण ये ज़्यादा देर तक दिखाई देता है। आकाश नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। देखिए प्रकाश का प्रकीर्णन जब आकाश में हो जाता है, इस वजह से क्या होता है कि सारे प्रकाश आकाश में फैल जाते हैं, उसमें बैगनी जामुनी जो भी कलर है वो सब ऊपर फैल जाता है और कुछ जो कलर है वो नीचे तक आ पाते हैं। जो कलर फैल गया उसी कारण से हमको प्रकाश वहाँ नीला दिखाई देता है, और उसी की परछाई जब पानी में पड़ती है, ठीक है, तो इस कारण समुद्र का पानी हमें नीला दिखाई देता है। बस ये दोनों एक साथ याद रखिएगा। कार में साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? देखिए कार में जब साइड मिरर की बात करेगा, जो सामने किनारे में लगा होता है देखने के लिए बाइक में या कार में, उसमें उत्तल दर्पण होता है। वो क्या करता है, उत्तल दर्पण का काम क्या है कि बहुत दूर तक के पिक्चर्स को कम जगह में एडजस्ट करना, छोटा-छोटा करके दिखा देना। मृग तृष्णा किस का उदाहरण है? देखिए मृग तृष्णा क्या होता है कि आप रोड पे कभी-कभी गर्मी के दिनों में चल रहे होते हैं, सन्नाटा रोड होता है, तो सामने लगता है कुछ दूर पे पानी दिख रहा है रोड पे, और एक्चुअल में पानी होता नहीं है। उसी घटना को कहते हैं, उसी फेनोमेनन को कहते हैं मृग तृष्णा, ठीक है। तो ये किस कारण होता है? तो ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होता है, ठीक है। धूप के चश्मे की पावर होती है जीरो डायोप्टर। आप कहेंगे कि डायोप्टर क्या होता है, तो ये लेंस के जो लेंस होता है उसके पावर का मात्रक होता है डायोप्टर। थर्मोस्टेट का प्रयोग कहाँ, प्रयोग क्या है? तो तापमान को स्थिर रखना, रेफ्रिजरेटर में इसका यूज होता है। रेफ्रिजरेटर बोले तो फ्रिज के अंदर। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने तो सुरक्षित तापमान कितना होता है? चार डिग्री सेल्सियस का तापमान उसमें हमेशा बना रहता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। यदि पसंद आ रही हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना ताकि उनको भी फ़ायदा मिल सके। बहुत सारे लोग देखो शेयर नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि केवल हम पढ़ ले, हम फ़ायदा उठा ले, अपने दोस्तों को ना उठाने दे। तो प्लीज़ यार ऐसा ना करो, उनको भी थोड़ा सा फ़ायदा उठाना। तो देखो बात क्या है, आप जितना याद करोगे आपका होगा, इसमें किसी का बंटवारा नहीं है। उसको भी याद करना तो आप भी याद करो, दोनों क्विज लगा लो कि देखो हम कितना याद करते हैं, आप कितना याद करते हो, शाम को पूछा पूछी कर लो इससे।
तेज हवा वाली रात में ओस नहीं बनती क्यों? देखिए, जिस रात में हवा तेज चल रही होगी उस रात में ओस नहीं बनेगी। सुबह देखिएगा तो आपको ओस नहीं मिलेगा, मतलब कुहासा नहीं मिलेगा। किस कारण से? तो वाष्पीकरण की दर जो होगी वो हवा चलने के कारण तेज हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि वायुमंडल में अब आर्द्रता है नहीं हवा चलने से, तो आर्द्रता रहेगी तब तो ओस बनेगा, तो वाष्पीकरण की दर तेज हो जाएगी जिस कारण से ओस नहीं बनेगा। जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो लगभग कितने डेसिबल ध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो दो लोग जब आपस में बात कर रहे होते हैं तो 30 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न करते हैं, ठीक है। मनुष्यों के लिए शोर की सह सीमा लगभग होती है पचासी डेसिबल तक। बहुत ज़्यादा जब हल्ला होगा तो मनुष्य जो होता है वो पचासी डेसिबल तक का साउंड अफोर्ड मतलब एक्सेप्ट कर पाता है। उसके बाद उसको लगता है कि अब सर उर दुखने लगा, कान दुखने लगा, ऐसा कुछ होने लगता है। जैसे डीजे वगैरह जब बजता है तो उसका बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो 120 डेसिबल के आसपास चला जाता है, बहुत ज़्यादा तेज़ बजता है, तो उससे बहुत लोगों को परेशानी होती है। जिन लोगों को हार्ट उट का प्रॉब्लम होता है उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। कई बार बारात वगैरह में उसके घर वाले लोग गुस्सा के आप नाच रहे होते हैं, आके आपका डीजे बंद करा देगा, आ बंद करो, काहे भाई, तो बगल में वो हार्ट के रोगी है, ये सभी मामला होता है। क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयोग में क्या लाया जाता है? तो दृश्य प्रकाश को प्रयोग करते हैं क्रिस्टल की संरचना को जानने के लिए। टेलीविजन के दूरस्थ नियंत्रण में किस प्रकार के प्रकाश तरंगों का उपयोग करते हैं? तो टेलीविजन के दूरस्थ नियंत्रण के लिए, मतलब दूर से नियंत्रण करने के लिए हम लोग अवरक्त किरण का उपयोग करते हैं। मतलब रिमोट जो होता है आपके पास, उसके सामने में देखते हैं कि बल्ब लगा होता है। एक्चुअली वो बल्ब क्या करता है, वो जलते हुए आपको नहीं दिखता है, लेकिन उसमें से अवरक्त किरण मतलब इंफ्रारेड लाइट्स निकल रही होती है, उसी से आपका टीवी, मोबाइल जो भी है उसको कंट्रोल कर पाते हैं रिमोट के थ्रू, ठीक है। घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित है? तो दाब विद्युत प्रभाव पर स्फटिक क्रिस्टल का कार्य आधारित होता है। एक सूखी सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? देखिए कोई भी बैटरी हो उसके अंदर आपको रासायनिक ऊर्जा मिलेगा और वो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करता हुआ आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य क्या होता है? किसी भी बैटरी में विद्युत अपघट्य जो होता है, किसी भी बैटरी मतलब जो आपका बड़ा सा बैटरी हो, वो सेल वाला नहीं, हम बैटरी की बात करें। देखिए जो छोटा छोटा आप टॉर्च वगैरह में जो बैटरी डालते हैं वो बैटरी नहीं, एक्चुअली वो सेल है। और उस सेल को बहुत सारा जब सेल एक साथ आप मिला देते हैं, देखिए उसमें प्लस माइनस एक सीधा होता है, एक उल्टा होता है, तो जब एक तीन चार बैटरी जब डाल देते हैं तो उस पूरे ग्रुप को हम लोग बैटरी कहते हैं। हम यहाँ पे बैटरी की बात कर रहे हैं। बैटरी में जो बैटरी का पानी होता है वो क्या होता है, एक्चुअली सल्फ्यूरिक एसिड होता है। बैटरी का पानी क्या होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है, और ऊपर से आप उसमें डिस्टिल्ड वाटर मिलाते हैं। टंगस्टन की खोज किसने की थी? तो डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने की थी। टंगस्टन का सिंबल होता है डब्ल्यू, इसका गलनांक होता है लगभग बत्तीस सौ या छत्तीस सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास। सॉरी क्लियर नहीं हो पा रहा है मुझसे। हेलोजन लैंप जो होता है का तंतु किस मिश्र धातु का बना होता है?
तो जो बल्ब होते हैं या फिर हेलोजन लैंप जो होते हैं उसका तंतु जो होता है, मतलब अंदर का जो स्प्रिंग या कॉइल जो कह लीजिए, वो टंगस्टन एवं सोडियम का बना होता है। ध्यान रखिए, जो बल्ब घर में यूज करते हैं पीला वाला, वो टंगस्टन का होता है। हेलोजन लैंप जो होता है उसमें टंगस्टन और सोडियम का मिश्रण करके तब उसका तंतु बनाया जाता है। तो ये आपके लिए नया होगा, इसको याद कर लीजिएगा। मानव शरीर के विद्युत प्रतिरोध की परिणाम की कोटि कितनी होती है? मानव शरीर यदि सूखा हुआ मानव शरीर हो, ठीक है, मतलब नहाया हुआ नहीं, नहाने के बाद कपड़ा वपड़ा पहन लिया, मतलब सूखा हुआ शरीर हो, तो उसमें विद्युत प्रतिरोध कितना होता है? दस के पावर छः ओम होता है विद्युत प्रतिरोध सूखे हुए शरीर का। सामान्यतः ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? ट्यूबलाइट में आर्गन के साथ मर्क्यूरी वेपर होता है। जो आपका लंबा वाला ट्यूबलाइट होता है उसके अंदर आर्गन के साथ मर्क्यूरी का वेपर होता है। फ्लोरेसेंट ट्यूब यानी प्रदीप्त बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो मर्क्यूरिक ऑक्साइड और नियॉन गैस भरी जाती है फ्लोरेसेंट ट्यूब के अंदर। उसी ट्यूब में मर्क्यूरिक एसिड और नियॉन गैस भरी जाती है। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? रेक्टिफायर। देखिए बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, ट्रांसफार्मर मार के चले आते हैं, ये गलती मत कीजिएगा। ट्रांसफार्मर जो होता है वो डीसी में कभी काम ही नहीं करता, मतलब डिस्ट धारा के लिए ट्रांसफार्मर नहीं बना है। ट्रांसफार्मर केवल एसी के लिए काम करता है। और क्या करता है ट्रांसफार्मर? उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में, निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में चेंज करता है, बस। वो केवल वोल्टेज घटाता घटाता बढ़ाता है, वो एसी को डीसी में और डीसी को एसी में नहीं चेंज करता है। ये करने के लिए रेक्टिफायर होता है और रेक्टिफायर आपका इन्वर्टर में लगा होता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। दिष्ट धारा का डायरेक्ट करंट यानी कि डीसी को प्रत्यावर्ती धारा या अल्टरनेटिंग करंट में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो यही इन्वर्टर कहते हैं। ठीक है, जिसमें रेक्टिफायर लगा रहता है। ऊर्जा में, सॉरी, सूर्य में ऊर्जा का स्रोत क्या है? देखिए सूर्य में नाभिकों का संलयन होता है। देखिए सूर्य के लिए जो ऊर्जा का स्रोत है वो हाइड्रोजन और हीलियम जो होता है, ये होता है सूर्य के अंदर ऊर्जा का स्रोत। तो हाइड्रोजन जो है ये छोटा कण है, हीलियम जो है ये भी छोटा है। तो जो छोटे कण जब आपस में मिलते हैं और उससे एनर्जी रिलीज होती है तो उसको बोलते हैं नाभिकीय संलयन। ये दोनों आपस में मिल करके एनर्जी रिलीज करते हैं। लेकिन यदि यहीं पे यूरेनियम होता है टू थर्टी फाइव, तो देखिए ये काफ़ी बड़ा मतलब ये है, तो इसमें विस्फोट होगा, तो इसको बोलेंगे नाभिकीय क्या संलयन, और उसको बोलते हैं मतलब फ्यूजन। ये फ्यूजन हुआ ये फिजन हुआ, इसमें टूट जाता है, इसमें जुड़ता है, तो बड़ा वाला में टूटता है, तो नाभिकीय विखंडन कहते हैं उसको, सॉरी इसको नाभिकीय संलयन, और जो टूटता है बड़ा वाला उसको बोलते हैं नाभिकीय विखंडन। परमाणु रिएक्टर क्या है? तो ये आणविक भट्टी को हम लोग कहते हैं परमाणु रिएक्टर, जिसके अंदर यूरेनियम का विस्फोट कराया जाता है, उसे एनर्जी बनाया जाता है। पायरोमीटर का प्रयोग कब करते हैं? तो यदि अत्यधिक उच्च ताप मापना होगा तो उसके लिए पायरोमीटर का यूज करते हैं। ये पायरोमीटर काम कैसे करता है? तो ये एक्चुअली देखता है कि उससे रेडिएशन कितना हो रहा है, उस रेडिएशन को ये काउंट करता है, उससे बता देता है कि इसके अंदर इतना तापमान है। जैसे सूर्य का तापमान जब हमें पता करना होता है तो उसके लिए पायरोमीटर का यूज किया जाता है। किसका किसका यूज करते हैं? पायरोमीटर का।
आर्सेनिक 74 एक रेडियो एक्टिव है, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? तो जो ट्यूमर का इलाज होता है उसमें आर्सेनिक 74 का यूज किया जाता है। एक तरह का समस्थानिक है। आंतों के रोगी के, सॉरी, आंतों के जो रोगी होते हैं उनको इलाज करने के लिए किन किरणों का उपयोग करते हैं? तो उसके लिए एक्स रेज का उपयोग करते हैं। एक्स रे की खोज की थी रॉन्टजन ने। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन कौन सा है? ये थोरियम है। ये केरला के जो समुद्री इलाके किनारे हैं उसके आसपास बहुत ज़्यादा मिलता है। थोरियम का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसके अयस्क हैं मोनाजाइट। पृथ्वी की आयु का मापन किस विधि द्वारा किया जाता है? देखिए, कोई भी निर्जीव चीज के जब आयु के बारे में हम लोग पता लगाएंगे, पृथ्वी हो, चट्टान हो, चंद्रमा हो, इस सब के बारे में जब हम पता लगाएं, किसी पहाड़ की आयु निकालना हो, तो उसके लिए हम लोग यूरेनियम डेटिंग विधि का यूज करते हैं। और एक होता है कार्बन डेटिंग विधि, उसका यूज करते हैं हम लोग जीवित जो चीज़ थे, लिविंग थिंग्स, जैसे किसी जानवर का, किसी पेड़ का एज पता करना हो, मर गया हो, उसका लाश मिला, उसके बाद हमको पता करना हो कितना साल पहले का है, तो उसके लिए हम लोग कार्बन डेटिंग विधि का उपयोग करते हैं। और जब निर्जीव पदार्थों के लिए करते हैं तो यूरेनियम डेटिंग विधि का, इसको याद रखिएगा। जीवाश्म मृत पौधे आयु निर्धारण करने के लिए वही समस्थानिक कार्बन सी फोर्टीन विधि का उपयोग करते हैं। सी फोर्टीन समस्थानिक की खोज किसने की थी? तो ये की थी एफ किल्बी ने। कार्बन फोर्टीन समस्थानिक की खोज किसने की थी? एफ किल्बी ने की थी। कोबाल्ट सिक्सटी कौन सी किरणें उत्सर्जित करता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी जो है वो बीटा किरणों को उत्सर्जित करता है। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है अल्फा, बीटा तथा गामा किरणें। रेडियोधर्मी जो भी पदार्थ होते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, उसमें से क्या निकलता है? अल्फा, बीटा और गामा किरणें निकलती हैं। अच्छा, इसमें सबसे तेज कौन चलता है और सबसे दूर तक कौन जाता है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। मैंने पिछले वीडियोज में करवा रखा है। अतिचालक का लक्षण है क्या? अतिचालक का लक्षण है अनंत पारगम्यता, मतलब वो करंट को प्रतिरोध नहीं करेगा, रोकेगा नहीं, रेसिस्टेंस नहीं होगा उसमें, करंट आएगा और पूरी तरह से फ्लो हो जाएगा। इसी को कहते हैं अनंत पारगम्यता। ये अतिचालक में होता है, यानी कि सुपर कंडक्टर्स में होता है। बुलेट प्रूफ वस्तुओं के निर्माण में कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? इसमें पॉलीकार्बोनेट्स का यूज किया जाता है, बुलेट प्रूफ जैकेट जो सैनिकों के लिए बनाया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर काम करता है? यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। इसको कई बार टी सॉरी पूर्ण आंतरिक total internal reflection T I R भी कहा जाता है कहीं कहीं, ठीक है। कभी कभी एग्जाम आपको दे देगा टी आई आर लिख के, तो यह समझिएगा कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन लिखा हुआ है। अच्छा, ऑप्टिकल फाइबर की खोज किसने की थी? तो नरेंद्र सिंह कपानी ने की थी इसकी खोज, ये भारतीय थे। गैस इंजन की खोज किसने की थी? तो गैस इंजन की खोज डेमलर ने की थी। लेजर का पूर्ण रूप क्या है? तो light amplification by stimulated emission of radiation, ये होता है लेजर का पूर्ण रूप। कई बार पूछा है लेजर का पूर्ण रूप क्या होता है, फिर से एक बार सुन लीजिए, light amplification by stimulated emission of radiation.
रडार का आविष्कारक कौन था? रॉबर्ट वाटसन। ये एसएससी कई बार पूछा है। रडार का आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन। परमाणवीय नाभिक को किसने खोया था? तो परमाणवीय नाभिक को खोया था, यानी कि परमाणु के नाभिक को खोया था किसने? रदरफोर्ड ने। न्यूट्रिनो की खोज किसने की थी? पाउली ने की थी न्यूट्रिनो की खोज। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आ रहा होगा और एक्सप्लेनेशन से आप काफ़ी कुछ सीख पा रहे होंगे, तो इसलिए आप वीडियो को सब मतलब लाइक ज़रूर कर देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल को प्रेस कर लेना ताकि आगे आने वाले जो भी नोटिफिकेशंस हो वो आपको मिलते रहें। अब लोग चलते हैं मॉडल सेट 40 की ओर। अच्छा, एक चीज़ मैं बोलना भूल गया, जिसके पास ये बुक होगा स्पीडी का, वो बुक अपने सामने रखेंगे और तब पढ़ना स्टार्ट करेंगे। और उम्मीद है कि आप लोग पेंसिल भी ले लेंगे अपने हाथों में, और जो जो कुछ आपको नया मैं बता रहा हूँ उसको अपने बुक में लिखते जाएंगे, ताकि आगे जब आप कभी रिवीजन कर रहे होंगे आपको काफ़ी आसानी होगी। हीलियम के नाभिक में क्या होता है? दो प्रोटॉन तथा दो न्यूट्रॉन। हीलियम के नाभिक में क्या होता है? दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन। देखिए किसी भी मतलब ठीक है, एटम के नाभिक में यानी कि परमाणु के नाभिक में क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये याद रखिएगा। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व क्या है? यूरेनियम होता है सबसे भारी प्राकृतिक तत्व। स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? देखिए जब स्टील को कठोर बनाया जाता है तो उसमें क्रोमियम की मात्रा को बढ़ाया जाता है। एक्चुअली कहीं कहीं आपको कार्बन भी दे देगा कि लोहे की कठोरता को बढ़ाने के लिए इसका यूज करते हैं, तो कार्बन का यूज करते हैं। भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में, मतलब उसमें आप कह सकते हैं कि उसको फिसलनदार बनाने के लिए, मतलब घिसे कम, उसका ह्रास कम हो, तो उसके लिए ग्रेफाइट का उपयोग करते हैं चिकनाहट लाने के लिए। मशीनों के पार्ट्सों के बीच में चिकनाहट लाने के लिए जैसे ग्रीजिंग किया जाता है ना, तो उसी तरह से भारी मशीनों में ग्रेफाइट लगाया जाता है। हेलोजनों में सर्वाधिक अभिक्रियाशील होता है क्या? फ्लोरीन जो होता है, ये हेलोजन ग्रुप का है, ये सबसे अधिक अभिक्रियाशील होता है। पृथ्वी के चारों ओर गैसों का समूह क्या कहलाता है? तो ये वायुमंडल कहलाता है। अम्ल वर्षा का मुख्य कारण है SO2 और NO2, दोनों याद रखिएगा, इसी कारण से अम्ल वर्षा होता है। शक्कर का किण्वन से क्या बनता है? देखिए किण्वन का मतलब होता है सड़ाना, किण्वन का मतलब सड़ाना। तो शक्कर को जब सड़ा दिया जाता है तो उससे क्या बनता है? एथाइल अल्कोहल यानी कि दारू बनता है, ठीक है। जीव विकास यानी कि इवोल्यूशन को सबसे पहले किसने समझाया था? तो जीव विकास को सबसे पहले लैमार्क ने समझाया था। आलू में ब्लैक हार्ट का कारण क्या है? आलू में ब्लैक हार्ट का कारण होता है पोटेशियम की कमी। यदि आलू के अंदर पोटेशियम की कमी हो जाए तो ब्लैक, ब्लैक हार्ट नामक रोग हो जाएगा। अच्छा, आलू के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी तो कौन सा रोग होगा? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे। हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा क्या होता है? तो ये प्रकंद होता है।
रक्त में लाल रंग किसे कारण होता है? देखिए, रक्त में लाल रंग होने के कारण होता है हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन क्या है? तो ये एक प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन क्या करता है? ये ऑक्सीजन को पूरे शरीर के हर एक सेल तक कैरी करके ले जाता है और इसके अंदर आयरन की मात्रा होती है। यदि आयरन की मात्रा कभी कम हो गई तो आपको एनीमिया नामक बीमारी हो जाएगी। बल की परिभाषा न्यूटन के किस गति के नियम से प्राप्त होती है? देखिए, बल की परिभाषा जो है वो न्यूटन के प्रथम नियम से प्राप्त होती है। यदि बल का फॉर्मूला खोजें तो आपको न्यूटन गति के दूसरे नियम से मिलता है। अच्छा, न्यूटन के प्रथम नियम से जड़त्व का नियम भी निकलता है। किसने ताप, कितने ताप पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस जो तापमान होता है उस पर जल का घनत्व जो होता है वो अधिकतम होता है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक सतह के बीच में सत्रह मीटर की दूरी होनी चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। लाल, हरा, नीला रंगों को मिलाने पर कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो लाल, हरा और नीला रंग को जब आपस में मिलाइएगा तो उससे सफेद रंग दिखाई देता है। प्रकाश के किस घटना के कारण रेगिस्तान में मरीचिका दिखाई पड़ती है? वही मैंने बताया था कि रेगिस्तान में ऐसे चलते लगेगा कि सामने पानी है, वो किस कारण होता है? तो वही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी कि टी I R, जिसको हम लोग पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी कहते हैं। ठंडक उत्पन्न करने के लिए रेफ्रिजरेटर में कौन सा द्रव उत्पन्न मतलब उपयोग किया जाता है? तो उसमें फ्रेऑन का यूज करते हैं। रेफ्रिजरेटर के अंदर ठंडा रखने के लिए कौन सा गैस यूज करते हैं? फ्रेऑन का यूज करते हैं। कहीं कहीं आपको अमोनिया भी देखने के लिए मिल जाएगा, तो ऑप्शन आए तो उसको टिक करके आप निकल सकते हैं। पढ़ते हैं हम लोग मॉडल सेट नंबर इकतालीस की ओर बिना समय गंवाए। उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलने पर अधिक कष्ट होता है, क्यों? क्योंकि भाप जो होता है उसके अंदर गुप्त उष्मा बहुत ज़्यादा होती है। जल की अपेक्षा भाप में गुप्त उष्मा अधिक होती है, इस कारण से उस भाप से जल जाता है तो बहुत ज़्यादा कष्ट होता है। यदि आप लोग स्टूडेंट लाइफ, बैचलर लाइफ बिता रहे होंगे तो खुद से खाना बनाते होंगे, कभी कभी रोटी पलटते वक्त आपका अंगूठा जो होता है वो घुस जाता है रोटी के अंदर, तो बहुत भयंकर जलाता है, क्योंकि उसके अंदर क्या है, गुप्त उष्मा अधिक है। ऐसे याद कर लेना। रॉकेट का आकाश में उड़ना, उड़ान भरना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये होता है रेखीय संवेग के आधार पर रॉकेट उड़ान भरते हैं। एक चंद्र दिवस पृथ्वी के कितने दिन के बराबर होते हैं? तो एक चंद्र दिवस पृथ्वी के अट्ठाईस दिन के बराबर होते हैं। क्योंकि चंद्रमा एक बार अट्ठाईस दिन में चक्कर काटता है, इसलिए उसको लगता है कि एक चंद्र दिवस हुआ। परम शून्य ताप का मान बतावे। परम शून्य ताप का मान होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, मतलब इससे अब ठंडा कुछ नहीं हो सकता, इसे कहते हैं परम शून्य ताप। जब लिफ्ट की डोरी टूट जाती है तो वह मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है। इस स्थिति में लिफ्ट में स्थित वस्तु के भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? यदि आप मान लीजिए लिफ्ट में चढ़ रहे हैं ऊपर की तरफ, तब आपका भार अधिक होता है। यदि आप नीचे उतर रहे हैं और अचानक से लिफ्ट टूट गया तो आपका भार जीरो हो जाता है। ठीक है, जब आप ऊपर चढ़ रहे होते हो तो आपका भार ज़्यादा होता है और जब टूट जाता है तो शून्य हो जाता है। पृथ्वी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से कितनी गुणा अधिक चाल से यदि घूमने लगेगी ताकि भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाएगा। यदि पृथ्वी अपने चाल से सत्रह गुना और तेज चलने लगे तो भूमध्य रेखा पर कोई वस्तु रखी होगी, उसका भार क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। खाना पकाने में प्रयुक्त होने वाले हीटर का तार किसका बना होता है? तो ये नाइक्रोम का बना होता है। हीटर का जो कॉइल होता है नाइक्रोम का होता है। प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है, एक प्रकाश वर्ष का मान कितना होता है? तो प्रकाश वर्ष के बारे में मैंने बताया था पिछले वीडियोज में, तो उसमें एक प्रकाश वर्ष का मान होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre, यानी कि नौ पॉइंट चार छः गुना दस के पावर पंद्रह मीटर होता है। आपेक्षिक आर्द्रता किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है? देखिए, आपेक्षिक आर्द्रता की जब बात की जाएगी तो इसको मापते हैं हम लोग हाइग्रोमीटर के द्वारा। हाइग्रोमीटर के द्वारा आपेक्षिक आर्द्रता, ये आप याद रखिएगा, कहीं पे क्वेश्चन आएगा तो मैं हाइड्रोमीटर के बारे में भी बताऊंगा। पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान कितना निर्धारित किया गया है? पृथ्वी लाल नहीं, पृथ्वी तल से, तो ये होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड का स्पीड होता है। इसको पृथ्वी का पलायन वेग कहते हैं। सबसे अधिक पृथ्वी पर होता है, सबसे कम चंद्रमा पर होता है। फ़ारेनहाइट पैमाना में हिमांक बिंदु एवं भाप बिंदु कितना है? देखिए, फ़ारेनहाइट पैमाना में हिमांक बिंदु और भाप बिंदु क्रमशः बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट और दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। हिमांक बिंदु मतलब जीरो डिग्री, तो फ़ारेनहाइट पैमाना में जीरो डिग्री के आसपास, जीरो डिग्री सेल्सियस जो होगा बत्तीस डिग्री के फ़ारेनहाइट के आसपास आता है। दूध की शुद्धता किस यंत्र के द्वारा मापी जाती है? दूध की शुद्धता जो होती है वो लैक्टोमीटर से मापी जाती है। किस वैज्ञानिक कारण से डिटर्जेंट में कपड़े अच्छी तरह धुल जाते हैं? मैंने बता दिया था पहले ही क्वेश्चन में। कितने हर्ट्ज तक की अनुभूति मानव अपने कानों द्वारा सुन सकता है? तो 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज तक की यदि आवृत्ति की तरंग आ रही है सुनने के लिए तो उसको आप लोग सुन सकते हो। उससे कम हुई होगा तो नहीं सुनेंगे, उससे ज़्यादा भी हो जाएगा तो आप नहीं सुन पाइएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस विद्युत चुंबकीय तरंग की भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? यह क्वेश्चन मैंने आपसे कमेंट में पूछा था, तो मैं आंसर बता दूं कि सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है गामा किरण की, तो ये बहुत तेज चलता है लेकिन बहुत कम दूरी तक जाता है। और अल्फा किरण जो होता है वो धीरे चलता है लेकिन बहुत दूर तक जाता है, उसकी भेदन क्षमता सबसे कम होती है। तो सबसे बीच में कौन सी हो जाएगी वो आपको पता होगा कि बीटा हो जाएगा। बढ़ते हैं हम लोग आज के लास्ट मॉडल सेट पे, ये है सेट नंबर 42। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। यदि पसंद आ रही हो तो मेरे दोस्तों तक लास्ट में ज़रूर शेयर कर देना ताकि उनको भी पूरा पूरा फ़ायदा मिल सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार।
किस कारण से वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही रिस जाती है? तो चूंकि क्या होता है कि जैसे हम लोग वायुयान, वायुयान में बैठते हैं, वायुयान ऊपर जाता है तो वहाँ पर वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, जिस कारण से यदि आपके पैकेट में आपका पेन होगा तो उससे स्याही बाहर निकलने लगेगी। खास करके फाउंटेन पेन जो होता है जिसमें इंक भरा जाता है उसकी स्याही तो पक्का निकल जाएगी। तो इसलिए अब क्या होता है कि एयरपोर्ट पे एंट्री करते समय, चेक इन करते समय आपका बैग चेक करके और उस पेन को निकाल ही दिया जाता है, दिया ही नहीं जाता है। चलो आगे। भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी से लगभग कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो भू अस्थायी उपग्रह जो होते हैं, मतलब जियो, सॉरी क्या बोलते हैं उसको, जियो स्टेशनरी जो सैटेलाइट्स होते हैं, जिसको भू स्थिर उपग्रह कहते हैं, ये छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर होते हैं। गुरुत्वीय त्वरण का मान अधिकतम कहाँ पर होता है? तो गुरुत्वीय त्वरण का मान अधिकतम पृथ्वी के ध्रुवों पर होता है और न्यूनतम कहाँ होता है? भूमध्य रेखा पर, यानी विषुवत रेखा जिसको कहते हैं। पानी में डूबी हुई सीधी छड़ी किस कारण से टेढ़ी दिखाई देती है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। और भी इसके डेली लाइफ में कई तरह का आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे। जैसे आप ग्लास के अंदर, शीशा ग्लास के अंदर पानी रखो, उसमें सिक्का रखो तो लगेगा उठा हुआ, छड़ी रखोगे टेढ़ा दिखाई देगा, पेंसिल रखोगे टेढ़ा दिखाई देगा। तो ये सब किस कारण होता है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण, जो कि प्रकाश इसमें दो माध्यमों में जा रहा होता है, एक तो हवा में और दूसरा उस पानी में जा रहा है, उस कारण से उसमें बेंडिंग आ जाता है और वो मुड़ा हुआ दिखाई देता है। भारत का प्रथम न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर कौन सा था? तो ये अप्सरा है, ये पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था। गैसों और द्रवों में ऊष्मा का संचरण किस विधि द्वारा होता है? तो ये संवहन विधि के द्वारा होता है, गैस और द्रव दोनों में ऊष्मा का संचरण। और कभी-कभी गैसों में रेडिएशन विधि से भी होता है। ठीक है, सूर्य से जो प्रकाश आता है आपकी पृथ्वी पर रेडिएशन विधि के माध्यम से आता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? तो आठ मिनट बीस सेकंड, कई जगह इसको पाँच सौ सेकंड भी लिखा जाता है। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी रंग जो होता है इसका प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य जो होता है वो सबसे कम होता है। और सबसे कम प्रकीर्णन किसका होता है? लाल रंग का, चूंकि उसका तरंग दैर्घ्य जो होता है वो सबसे अधिक होता है, सात हजार एंगस्ट्रम। चिड़िया का आकाश में उड़ना न्यूटन के किस नियम को प्रतिपादित करता है? तो न्यूटन गति का तीसरा नियम के कारण चिड़िया जो होती है वो आकाश में उड़ पाती है। इसी कारण से हम लोग जमीन पे चल भी पाते हैं। पनडुब्बी में पानी के अंदर से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो इसमें पेरिस्कोप का यूज करते हैं। पेरिस्कोप कुछ इस तरह का होता है, देखिए मैं आपको दिखा दूं, ये होता है पेरिस्कोप। ठीक है, इसके अंदर इस तरह से शीशा फिट किया रहता है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, फिर इसका इमेज यहाँ पे बनता है और ये हम लोग यहाँ से देख पाते हैं। तो इस तरह के यंत्र को क्या कहते हैं? पेरिस्कोप कहते हैं। ठीक है, इसमें जो मिरर होते हैं उनके एडजस्टमेंट से हम लोग ऊपर की वस्तुओं को देख पाते हैं। अवतल लेंस द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब किस प्रकार का बनता है? तो अवतल लेंस के द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु से छोटा और सीधा बनता है। और उत्तल लेंस से वस्तु का प्रतिबिंब जो होता है वो उल्टा बनता है और बड़ा बनता है। लिफाफे पर गोंद लगाकर डाक टिकट किस बल के कारण चिपकता है? तो इसको कहते हैं असंजक बल। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल बता दूं, जब दो अलग-अलग चीज़ों को आपस में चिपकाया जाएगा तो उसको में लगेगा असंजक बल। जैसे लड़कियां होठों पर लिपस्टिक लगाती है और ज़्यादा देर तक टिक पाता है, किस कारण से? वही होता है असंजक बल, क्योंकि होठ आपका अलग चीज़ है और लिपस्टिक उस पर अलग चीज़ है। ये दोनों जब आपस में चिपकता है तो उसको कहते हैं असंजक बल। और द्रव की दो बूंदों को आपस में चिपकाया जाए तो उसको कहते हैं संसंजक बल। ठीक है, इसको कहते हैं एडहेसिव फोर्स, तो उसको कहते हैं कोहेसिव फोर्स। कान पर ध्वनि का प्रभाव कितने समय तक रहता है? तो ये एक बटा दस सेकंड तक रहता है कान पर ध्वनि का प्रभाव। किस तापमापी, किस तापमापी के द्वारा दूर स्थित वस्तु के ताप को मापा जाता है? तो पूर्ण विकिरण पायरोमीटर जो होता है, पायरोमीटर की मदद से मापा जाता है दूर से किसी वस्तु का तापमान। जब बर्फ पानी पर तैरता है तो उसके आयतन का कितना भाग पानी के ऊपर तैरता रहता है? तो एक बटा दस भाग जो होता है वो पानी के ऊपर तैरते रहता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आपको तो पता है क्या करना है इस वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद।